स्टूडेंट्स, मैं आप सभी का स्वागत करता हूं इस नई वीडियो में। स्टूडेंट्स, IELTS हमेशा क्या करती है कि हर दो मंथ के बाद रीडिंग के पैटर्न में कुछ ना कुछ चेंज करती है। तो अगर मैं बात करूं October 2024 में, तो इसमें भी रीडिंग में कुछ एक्सपेक्टेड चेंजेस हैं जो आपको जानने बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं अगर आप अक्टूबर मंथ में एग्ज़ाम देना चाह रहे हैं। तो आइए इसको प्रैक्टिकली समझते हैं। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, हम पिछले दो मंथ का थोड़ा डेटा देखते हैं कि किस प्रकार के एग्ज़ाम देखने को मिले हैं। और ये बात मैं अपने तेरह साल के एक्सपीरियंस के बेस के ऊपर बता रहा हूँ और ऐसा ही मैं ऑब्जर्व करता आ रहा हूँ। तो अगस्त और सितंबर मंथ की हम बात करते हैं। सबसे पहले थर्ड अगस्त की बात करें तो लिस्ट ऑफ हेडिंग वाले क्वेश्चन आपको देखने को मिले थे उसमें। उसके बाद आठ अगस्त को भी लिस्ट ऑफ हेडिंग वाले क्वेश्चन आए, सेवनटीन को भी लिस्ट ऑफ हेडिंग वाले क्वेश्चन देखने को मिले। सात सितंबर को जो एग्जाम हुआ उसमें भी लिस्ट ऑफ हेडिंग वाले क्वेश्चन आए और जो रिसेंटली फोर्टीन सितंबर वाला एग्जाम निकल के गया उसमें भी लिस्ट ऑफ हेडिंग वाले क्वेश्चन देखने को मिले। तो स्टूडेंट्स, IELTS दो प्रकार के क्वेश्चन जनरली आपको देती ही देती है, या तो आपको विच पैराग्राफ कंटेन्स वाले क्वेश्चन देगी या फिर लिस्ट ऑफ हेडिंग वाले क्वेश्चन देगी। तो पिछले दो मंथ में आप लोग चेक कर सकते हैं कितनी बार लिस्ट ऑफ हेडिंग वाले क्वेश्चन आपको देखने को मिले हैं, लेकिन ऐसा अक्टूबर मंथ में एक्सपेक्टेड नहीं है, इसमें चेंजेस होने की संभावना है। तो आप लोगों को मैं रिक्वेस्ट करूंगा अभी से जो है वो विच पैराग्राफ कंटेन्स वाले क्वेश्चन को कवर करना स्टार्ट कर दीजिए। इसके लिए डिफरेंट टेक्निक्स होती हैं। अब देखो, आपको बहुत सारी वीडियोस मिलेंगी जहां पर आपको दिखाया जाएगा विच पैराग्राफ कंटेन्स वाले का आंसर कैसे आया। स्टूडेंट्स देखो, विच पैराग्राफ कंटेन्स वाले क्वेश्चन का आंसर फाइंड आउट करना इतना डिफिकल्ट नहीं होता है जितना कि आपको ये समझना जरूरी होता है कि इस प्रकार के क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए कैसी टेक्निक होनी चाहिए जिससे आपका टाइम सेव हो, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा टाइम खाती हैं। ये लिस्ट ऑफ हेडिंग वाले क्वेश्चन स्टूडेंट्स आपको डिफरेंट पैराग्राफ में आ सकते हैं। फर्स्ट पैराग्राफ में आएंगे तो अलग टेक्निक होनी चाहिए, सेकंड वाले में आएंगे तो अलग होनी चाहिए, थर्ड वाले में आएंगे तो अलग होनी चाहिए। तो आपको सीखना पड़ेगा कि इसको डील करने के लिए हमारे पास एक राइट स्ट्रेटजी होनी चाहिए। तो उसमें से जैसे कि अगर आपको फर्स्ट वाले पैराग्राफ में ये वाले क्वेश्चन आते हैं तो इसको कैसे डील करना है, आइए मैं आपको प्रैक्टिकली करके दिखाता हूँ। वीडियो को स्किप मत करना यार, स्किप करेंगे आपका नुकसान होगा, मेरा कुछ नहीं जाएगा। लेकिन अगर आप इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देख लेंगे तो, तो हंड्रेड परसेंट आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। तो इसको सॉल्व करने के लिए मैंने एक रियल एग्जाम पैसेज का एग्जाम्पल लिया है जो बहुत बड़ी एग्जाम में रिपीट हो चुका है, आने वाले टाइम में भी एक्सपेक्टेड है कि हो सकता है। तो ध्यान से समझिएगा कैसे इस प्रकार के क्वेश्चन को डील करना होता है। अभी आप देख सकते हैं स्क्रीन के ऊपर ये सिक्स जनवरी को, जो कि दो हज़ार चौबीस का पहला ही एग्जाम था, उसमें ये पैसेज आया था। ये एक रियल एग्जाम पैसेज है जिसका पैटर्न थोड़ा सा चेंज किया गया था। तो ये पहला पैसेज है और समझिए कि अगर आपके साथ ऐसे क्वेश्चंस आते हैं आपको कैसे करना, मिस मत करना, आपके लिए ये वीडियो बहुत ज्यादा इंफॉर्मेटिव होने वाली है।
तो ये पैसेज आपके सामने, तो यहाँ पर पैटर्न में चेंज क्या है कि यहाँ पर आप देख सकते हैं नाइन विच पैराग्राफ कंटेन्स वाले क्वेश्चंस आपको दिखाई दे रहे हैं। यहाँ पर ये वाला वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें लिखा हुआ है you may use any letter more than once. तो मैं आप लोगों को ना एक चीज क्लियर कर देता हूँ कि जब भी उन्होंने ये चीज लिखी होती है ना, इसका मतलब हंड्रेड ये होता है एक या दो पैराग्राफ ऐसे होंगे जिसके हेडिंग दो या तीन बार यूज होने वाले हैं। उसके साथ आप देख सकते हैं यहाँ पर कुछ क्वेश्चंस दे रखे हैं, डायरेक्ट क्वेश्चंस इसको बोलते हैं, लेकिन यहाँ पे प्रॉब्लम क्या है, थ्री वर्ड्स एंड और ए नंबर इन्होंने लिख दिया है जो कि बहुत ज्यादा कंफ्यूजिंग होता है। लेकिन आपको मैं बताऊंगा कि अगर आपके साथ ऐसी चीज होती है तो आपको कैसे हैंडल करना है, ध्यान से देखिए इस वीडियो को। तो अब सबसे पहला काम आपका क्या होना चाहिए कि ये जो आपको डायरेक्ट क्वेश्चंस दिख रहे हैं ना, इनको आपको सबसे पहले रीड करना है और इनके कीवर्ड को अंडरलाइन करना है। जैसे यहाँ पर आप फर देख सकते हैं, एशियन शॉर्ट क्लॉड देख सकते हैं, शॉर्टेस्ट रेंज देख सकते हैं, हंट ओकेजनली देख सकते हैं। अब आपका सबसे पहला काम क्या है कि आपको जैसे ये ए पैराग्राफ है इसको डायरेक्टली आपने रीड करना है। इस पैराग्राफ को रीड करने के बाद, जिस्ट बनाने के बाद आपको देखना है कि ये जो विच पैराग्राफ कंटेन्स वाले क्वेश्चंस हैं, इन सारे क्वेश्चंस में से आपको रन थ्रू करना है कि किसी का कुछ मैच हो रहा है कि नहीं हो रहा है। और उसके साथ साथ आपको इसको भी देखना है कि इसमें से कोई क्वेश्चन तो नहीं आ रहा है। अभी मैं आपको प्रैक्टिकल करके दिखाता हूँ, सारा कुछ करके दिखाऊंगा। आपको सिर्फ एक काम करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना और इस वीडियो को लाइक करना है। तो मैंने जैसे ये पैराग्राफ है इसको जैसे ही रीड किया तो इस पैराग्राफ में जो इंपॉर्टेंट चीजें मेरे को मिली हैं वो मैंने यहाँ पर सर्कल कर ली हैं या फिर अंडरलाइन कर ली हैं। तो सबसे पहले जैसे आप देख सकते हैं, an adult male may be up to four feet long and thirty L B S. मतलब ये कह रहा है कि ये जो ओटर्स होते हैं उसकी लेंथ वगैरह बता रहा है कितनी होती है। फीमेल स्मॉल होती है। यूरेशियन ओटर का नोज कैसा होता है, स्मॉलेस्ट होता है। मतलब हमें क्या देखने को मिल रहा है कि ये जो मैंने अंडरलाइन करा है सारा, यहाँ पर क्या चीज डिस्क्राइब करने की कोशिश कर रहा है। जैसे ही मैं इधर आता हूं तो आप लोगों को ना बड़े आराम से आंसर पता चल जाएगा कि वो उसकी बॉडी के कैरेक्टरिस्टिक्स बताने की कोशिश कर रहा है कि उसकी बॉडी की शेप जो है वो कैसी होती है। यहाँ पर ए आपका यहाँ पर आंसर आ जाएगा। अब ये ए आंसर तो मेरे को यहाँ पे मिल गया, लेकिन आपको जो बाकी हेडिंग्स है ना उसको भी रन थ्रू करना है। जैसे ही आप उसको रन थ्रू करेंगे तो यहाँ पर आपको हीट लॉस के बारे में इसने लिखा हुआ है, ओटर्स अपनी हीट लॉस को कैसे कंपनसेट करते थे, कैसे उसकी भरपाई करते थे। इसके लिए इसने एक्सप्लेनेशन यहाँ पे लिखी हुई है। उसके दो प्रकार के हेयर होते हैं, एक अंडर फर लगा होता है और एक दूसरे हेयर होते हैं। जो अंडर फर होते हैं वो क्या करते हैं, डेंस एंड फाइन होते हैं, equivalent to otters thermal underwear. तो मतलब वो जो उसके अंदर की गर्मी है उसके बराबर के वो होते हैं। तो मतलब कहने का ये है कि वो हीट के बारे में यहाँ पे बता रहा है, इसलिए यहाँ पर इसका आंसर भी ए आ जाएगा। अब उसके बाद हम यहाँ से देखेंगे कोई क्वेश्चन हमें मिल रहा है कि नहीं मिल रहा। तो यहाँ पर फर का जिक्र हुआ है तो क्वेश्चन को पढ़ते हैं, what affects the outer fur of the otter. मतलब जो इसकी बाहर की फर होती है उसको कौन सी चीज अफेक्ट करती है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे इसने लिखा है the fur must be kept in good condition by grooming, sea water reduces the waterproofing and insulating qualities of outer fur. क्या चीज इफेक्ट करती है? सी वाटर। सी वाटर आपका जो है वो आंसर आ जाएगा। तो यहाँ पे देखिए स्टूडेंट्स, आपको तीन आंसर यहाँ पे मिल चुके हैं, सिर्फ एक पैराग्राफ आपने रीड किया और आपको तीन आंसर मिल गए। इसी प्रकार से हम बी पैराग्राफ को रीड करेंगे। ये देख सकते हैं आप बी पैराग्राफ आपके सामने है। इस सारे पैराग्राफ को आपने बिल्कुल ऐसे ही रीड आउट करना है। पहले इसका जिस्ट बनाना है और जिस्ट बनाने के बाद आपको क्वेश्चंस में जाना है। चलिए मैं आपको करके दिखा देता हूँ। तो बी पैराग्राफ में अगर आप यहाँ से देखेंगे, in clear Water and good light otters can hunt fish by sight. मतलब साफ पानी और अच्छी लाइट में ओटर्स जो हैं अपनी आंखों से फिश को हंट कर सकते हैं। इसको हम जैसे ही यहाँ पे क्वेश्चंस में देखते हैं तो बहुत क्लियरली इसने लिखा है कि रेगुलेट कैसे करते थे वो अपने विजन को अंडर वाटर में। विजन का मतलब होता है किसी चीज को देखना, देखने की शक्ति होना। तो अंडर वाटर मतलब पानी के अंदर वो कैसे रेगुलेट करते थे वो सारी चीजों को, तो ये आपका यहाँ पे आंसर आ जाएगा। उसी प्रकार से थोड़ा सा इसको आगे कंटिन्यू करते हैं तो इसने लिखा है the otter's eyes and nostrils are placed high on its head so that it can see and breathe even when the rest of the body is submerged. इसका मतलब यह है कि उसकी जो आईज और नोस्ट्रिल्स होती हैं उसको ऊंचे, ऊंची जगह पे प्लेस किया होता है, इससे वो देख भी सकते हैं, ब्रेथ भी कर सकते हैं। हालांकि उनकी बॉडी जो है सबमर्ज होती है, मतलब इतनी ज़्यादा डेवलप नहीं हुई होती है, लेकिन फिर भी उनकी आंखें और उनकी नॉस्ट्रल की वजह से वो बहुत ज़्यादा उनकी सेंस तेज़ होती है। इधर आएंगे आप तो बड़े आराम से आपको आंसर मिल जाएगा कि उनकी अंडर डेवलप जो सेंस होती है, मतलब अभी वो डेवलप नहीं होते लेकिन फिर भी उनके पास एक सेंस होती है। तो ये भी आंसर यहाँ पर इसका बी आ जाएगा। अब यहाँ पे इसको थोड़ा सा आप और नोटिस करेंगे तो एशियन शॉर्ट क्लॉड ओटर आपको दिखाई दे रहा है। यहाँ पे क्वेश्चन में भी आप देख सकते हैं एशियन शॉर्ट क्लॉड ओटर लिखा हुआ है। तो हम इसको थोड़ा रीड करते हैं, क्वेश्चन का क्या मीनिंग है। What skill is not necessary for Asian short clawed otters, मतलब ऐसी कौन सी स्किल है जो इनको नहीं चाहिए होती है। यहाँ पे इसने लिखा while the Asian short clawed otters has no webbing, उनके पास वेबिंग नहीं होती है। They hunt for shrimps in ditches and paddy fields so they don't need the swimming speed, उनको स्विमिंग स्पीड की कोई जरूरत नहीं होती है। तो यहाँ पर स्विमिंग स्पीड आपका आंसर आ जाएगा। तो देखो स्टूडेंट्स, आपके सामने मैंने सिर्फ दो पैराग्राफ को रीड किया है और मेरे को छह आंसर यहाँ पे मिल चुके हैं, मतलब मेरा half of the reading complete हो चुका है।
तो अब देखो स्टूडेंट्स, ये तो मैंने आपको पहले पैराग्राफ का थोड़ा सा हिंट दे दिया है। इसी प्रकार से सेकंड पैराग्राफ में या थर्ड पैराग्राफ में इनको कैसे सॉल्व करना है, डिफरेंट टेक्निक्स होती हैं। तो अगर आपके पास टाइम नहीं है प्रेपरेशन करने के लिए तो आप हमारा क्रैश कोर्स भी बाय कर सकते हैं, जिसमें हमने ये सारी टेक्निक्स को बहुत ज़्यादा डिटेल में कवर किया। देखो रीडिंग के हर एक क्वेश्चन टाइप की डिफरेंट टेक्निक होती है, डिफरेंट अप्रोच होती है। सिर्फ क्वेश्चन पढ़ना और आंसर फाइंड आउट कर लेने से आपका काम नहीं चलता है। तो ये सारी चीज़ों को डिटेल में समझने के लिए हमने अपना क्रैश कोर्स बनाया हुआ है जो कि 1500 का है, जिसमें हमने सारे मॉड्यूल्स कवर करे हैं। अगर आपके पास टाइम नहीं है इंस्टीट्यूट जाने का या फिर आपका एग्ज़ाम काफ़ी नज़दीक है तो आप वो वाला क्रैश कोर्स हमारा बाय कर सकते हैं। उस क्रैश कोर्स में सारे मॉड्यूल्स के टिप्स स्ट्रैटेजीज हमने ऐसे ही कवर किए हैं और उसके साथ साथ आपको सारे मॉड्यूल की प्रेडिक्शन जो है वो फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाता है। ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you very much.